तो देखिए इगनु की तरफ से आपके जून 2023 टर्मेंट एक्जाम का जो रिजल्ट है उसका जो रिजल्ट अपडेट है वो रोज ही अपडेट किया जा रहा है और इगनु की तरफ से दो बड़े अपडेट आए हैं आज तो मैं आपको बता देता हूँ यह करके क्या एसा होता नहीं है और इगनु की तरफ से सर्टर्डि और संडे को कोई भी जो नोटिफिकेशन या फिर कोई भी अपडेट रिजल्ट का हो या असायनमेंट अपडेट स्टेट्ट prett का हो कोई भी अपडेट नहीं आता है लेकिन इस बार इगनु की तरफ से 26 अगस्ति को भ दूसरा जो update है एक लोगी तरफ से वाया है जिन भी students का result आ चुका है चाहे फिर वो June 2023 के हों या December 2022 के student हों जिनका December 2022 का revaluation का result आ चुका है उन students के जो marks हैं उनके grade card में update होना start हो चुके हैं और साथ की साथ जो आपके assignments के marks हैं जिन भी students के June 2023 के या फिर December 2022 के दोनों ही term के students के जो assignments के marks हैं वो उनके grade card में update होना start हो चुके हैं आज भी कुछ students के जो marks हैं वो grade card में update होए हैं तो आप अपना जो marks हैं वो अपने grade card में भी एक बार चेक कर लेना कि आपके marks जो सही हैं वो आपके grade card में update हुए हैं या नहीं क्योंकि कई बार आपके जो marks हैं वो थोड़े से different होते हैं जो आपका assignment में marks आए हैं यहाँ पर जो marks आए हैं कभी कबार mistakes से गलत update हो जाते हैं हला कि ऐसा बहुत कम होता है लेकि आप अपने जो marks हैं उ अपडेट हुआ हैं उनके भी marks अपडेट हुए हैं तो जो भी students के marks आचुके हैं पर grade card में update नहीं हुए हैं तो वो अपना grade card भी check कर लेना तो यह दो बड़े अपडेट एगनु की तरफ से आए हैं तो अगर आपको यह वीडियो helpful लगती है तो इस वीडियो को जरूर ला अबड़ा हैं लोगो ऑट चाज हैं तो एगड़ाद कर दैया लाँ हैं नहीं हैं धर सबस्ताप ड्रूर बड़ेश हैं तो तो लगदोर बड़ेश की तो दोगजए हैं तो फ fact दो आपको दोगड़ेश हैं तो एट दोरीक में तोगड़े उन्में हैं लेगगो